हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। और आज हम बात करेंगे एडजेक्टिव की। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एडजेक्टिव होता क्या है। तो चलिए आइए इसकी डेफिनेशन से हम समझते हैं एडजेक्टिव। गाइस, एडजेक्टिव को हिंदी में हम विशेषण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एडजेक्टिव को हम हिंदी में विशेषण बोलते हैं। अब आइए इसकी डेफिनेशन की तरफ हम बढ़ते हैं। इसकी डेफिनेशन क्या है? इसमें लिखा है an adjective is a word which used qualities a noun और ए प्रोनाउन। इसका मतलब हिंदी में हम समझते हैं अर्थात वे शब्द जो किसी नाउन, नाउन आप लोगों को पता ही होगा, a noun is the name of person, place और थिंग, यानी कि किसी वस्ती, वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थान का जहाँ बोध हो उसे हम क्या बोलते हैं? संज्ञा, यानी कि नाउन। और प्रोनाउन क्या होता है? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं वो हमारे प्रोनाउन होते हैं। अगर ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया हो तो हम बात करते हैं एडजेक्टिव की, यानी कि वे शब्द जो किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताते हैं एडजेक्टिव कहलाते हैं। विशेषता का मतलब होता है क्वालिटी, कुछ भी क्वालिटी हम मान सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं। एक बार एग्जाम्पल देखते हैं हम इसका। ये एग्जाम्पल दिया है, I saw a black cat. ये लिखा है I saw a black cat, यानी कि इसका अर्थ है मैंने एक काली बिल्ली देखी। क्या देखी? काली बिल्ली। क्या देखी? काली बिल्ली, यानी कि I saw a black cat, मैंने एक काली बिल्ली देखी। अब गाइस अगर आपको पता करना है कि इसमें एडजेक्टिव क्या है, तो हमने कैसी बिल्ली देखी? हमने काली बिल्ली देखी, तो ये ब्लैक जो है ये इसका एडजेक्टिव हो गया। क्यों? क्योंकि ये इसकी विशेषता बता रहा है। अब हम आगे बात करते हैं गाइस, इसमें दूसरा एग्जाम्पल दिया हुआ है, she has two daughter. She has two daughter, यानी कि सी यानी कि कोई लेडीज़ है, कोई महिला है, इसीलिए इसमें सी का प्रयोग हुआ है। हैज़ टू डॉटर यानी कि उसकी दो बेटियां हैं। क्या है? दो बेटियां हैं। किसकी बेटियां हैं? उसकी। कितनी बेटियां हैं? दो। तो ये टू हमारा इसमें एडजेक्टिव हो गया। अब हम बात करते हैं तीसरा एग्जाम्पल की। इसमें लिखा है Vinita is a clever girl. Vinita is a clever girl. इसका मतलब है विनीता एक चालाक लड़की है। तो विनीता कैसी लड़की है? विनीता एक चालाक लड़की है। तो इसमें लिखा है Vinita is a clever girl. तो गाइस इसमें जो क्लेवर दिया है, कैसी लड़की है वो? वो एक चालाक लड़की है। तो ये इसकी विशेषता बता रहा है। तो ये क्लेवर हमारा एडजेक्टिव हो गया। अब हम बात करते हैं चौथे एग्जाम्पल की। चौथा एग्जाम्पल दिया है there is little water in the bucket, यानी कि लिखा है there is little water in the bucket. इसका मतलब क्या है गाइस? यानी कि जो बकेट होता है, बकेट में होती है हमारी बाल्टी, यानी कि इसका अर्थ है कि बाल्टी में पानी कम है। क्या कम है दोस्त? पानी कम है, बाल्टी में पानी कम है। तो इसमें ये जो लिटिल दिया है, लिटिल, ये हमारा एडजेक्टिव हो गया। मैं आपको बताना चाहूँगा गाइस, ये जितने भी मैंने आपको एग्जाम्पल बताए हैं, चारों एग्जाम्पल, इनमें ब्लैक, टू, क्लेवर और लिटिल, ये सारे के सारे एडजेक्टिव हैं, क्योंकि ये सारे के सारे नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बता रहे हैं। उपयुक्त वाक्यों में ब्लैक, टू, क्लेवर, लिटिल, ये सभी के सभी अपने साथ प्रयोग होने वाले नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बता रहे हैं, इसीलिए ये एडजेक्टिव है। तो अब हम बात करेंगे काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव की। आखिर ये काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव कौन से चिड़िया का नाम है? तो चलिए बात करते हैं अब हम काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव की। ये लिखा है काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव। मैं आपको बताना चाहूँगा काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव यानी कि एडजेक्टिव सात तरीके के होते हैं, जिनमें पहला है adjective of quality. Adjective of quality जिसको हम हिंदी में बोलते हैं गुणवाचक विशेषण। अब गाइस अब हम बात करते हैं adjective of quantity. Adjective of quantity, quantity यानी कि जिसकी आ, मात्रा होती है, नापतोल की जाती है, वो होता है एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। इसको हम हिंदी में बोलते हैं परिणाम वाचक विशेषण।
अब तीसरा पॉइंट है हमारा एडजेक्टिव ऑफ नंबर। इसको हम न्यूमरल एडजेक्टिव भी बोलते हैं। इसको हिंदी में हम बोलेंगे संख्यावाचक विशेषण। चौथे की अगर हम बात करें, चौथा होता है हमारा डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, जिसको हम बोलते हैं हिंदी में संकेतवाचक विशेषण। अब हम बात करेंगे गाइस डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। अब इसको हम हिंदी में बोलते हैं प्रत्येक वाचक विशेषण। छठवां पॉइंट है हमारा इंटेरोगेटिव एडजेक्टिव, प्रश्नवाचक विशेषण। सातवां हमारा पॉइंट है प्रॉपर एडजेक्टिव, व्यक्तिवाचक विशेषण। गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा हमारे इस चैनल पर English से रिलेटेड वीडियो आते रहते हैं। अगर आप English सीखना चाहते हैं, अपना डेवलपमेंट करना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करें और लाइक करना ना भूलें। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसका सेकंड पार्ट हम जल्दी लेके आएंगे। तो thank you so much guys, thanks for watching.